ये दादाजी भी ना पता नहीं क्या मेरे लिए नए नए काम लाते रहते हैं। नारियल लेके आ गए, अब कह रहे हैं ये मुझसे चबाया नहीं जा रहा है, मेरे लिए इसका शेक ही बना दे। अब इसका कोई एक काम थोड़ी है, पहले इसे छीलो, छोटे छोटे टुकड़ों में करके जार में डालो, दूध डाला, अच्छी खुशबू और मज़ा डबल हो जाए इसलिए छोटी इलायची डाल दी, फिर पीस के सारा छन्ने में छाना, खूब अच्छे से निचोड़ा, फिर दोबारा से जार में डाला, दूध डाला, पीस के फिर छन्ने में डाल के अच्छे से प्रेस कर करके निचोड़ा। तीन चार बार ऐसे ही करने के बाद जूसर में सारा Coconut Milk डाल के बर्फ, चीनी, नारियल का पानी डाला, दो मिनट फुल स्पीड पे मिक्सी चलाई, खूब अच्छी फॉर्म आ गई। फिर ग्लासेस में निकाला। अब दादाजी ने मुझे nariyal shake बनाने की नौकरी पर रख लिया है, तो ऐसे हालात में बेहतर यही है
कि वक्त रहते इंसान सतर्क होकर अपने जज्बात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा ले और अपनी जिंदगी को एक नई दिशा की तरफ मोड़ने की कोशिश करे।
तो सब्सक्राइब करिए, लाइक और शेयर भी।